Hello friends, welcome to Shilpa's kitchen and recipes. आज मैं शेयर करने वाली हूँ बहुत ही हेल्दी और टेस्टी Beetroot bhaji की रेसिपी। इसे हम रोटी, पूरी या पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं और बच्चे को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। अगर रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो Beetroot bhaji बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे और तेल जैसे ही हल्का सा गर्म हो जाए इसमें एक छोटा चम्मच राई डाल देंगे, एक बड़ा चम्मच Urad dal, एक बड़ा चम्मच चने की दाल, एक चुटकी हींग, थोड़े से curry leaves और सारी चीज़ों को कुछ सेकंड्स के लिए फ्राई कर लेंगे। अब इसमें एक छोटा चम्मच घिसा हुआ अदरक लहसुन डाल देंगे, एक कटी हुई हरी मिर्च, मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें और अदरक लहसुन को मीडियम फ्लेम पे तब तक चलाते हुए फ्राई कर लेंगे जब तक कि अदरक लहसुन का कच्चापन चला ना जाए। अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे दो बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं और जिसे मैंने ऐसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिए हैं और प्याज को मीडियम फ्लेम पे तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि इसका कलर हल्का सा चेंज ना हो जाए। अब आप देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज हो चुका है। तो अब हम इसमें ग्रेट किया हुआ Beetroot ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे 300 ग्राम Beetroot लिया है। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। नमक को Beetroot में चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कढ़ाई को ढक देंगे और बीच-बीच में चलाते हुए Beetroot को चार से पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। पाँच मिनट बाद कढ़ाई का ढक्कन हटाएँगे और Beetroot को एक बार मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच नींबू का रस ऐड करेंगे और थोड़े से कटे हुए फ्रेश हरा धनिया ऐड करेंगे। मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को अच्छे से और हमारा हेल्दी और टेस्टी Beetroot bhaji रेडी है। आप इस रेसिपी को एक बार घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ज़रूर पसंद आएगी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत कम समय पे बन जाती है। अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।